हेलो दोस्तों, मैं RISHABH Chatterjee और आज की इस वीडियो में हम कंपैरिजन करने वाले हैं नया नया launched WeCool MoonWalk M3 versus the pTron Bassbuds Pro 5.1 new. तो ये तो बहुत मन से अवेलेबल है, ये नया मॉडल है बट स्टिल बहुत मन से अवेलेबल है। वीकूल का MoonWalk M3 recently launch हुआ है, ठीक है, अराउंड 1000 टू 1500 रेंज में दोनों मिल जाएगा। तो कंफ्यूजन होता ही होता है कि क्या ये वीकूल वाला ज्यादा बेटर है कि पीट्रॉन वाला। दोनों ही कंपनी इस रेंज में और भी मॉडल्स है उनका, अभी ये नया नया लॉन्च्ड मॉडल्स है, ये तो नया है, ये फ्यू मंथ से अवेलेबल है। तो चलिए जल्दी से आपका कंफ्यूजन क्लियर करेंगे, आपको फाइनल आंसर भी दे दूंगा लास्ट में। तो वीडियो को पूरा देखिए, अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी दबा दीजिए। मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए at the rate Rcmediahouse. And दोनों ही प्रोडक्ट्स का दोस्तों आपको लिंक मिल जाएगा, मतलब बाइंग लिंक, एंड ऑल्सो दोनों ही प्रोडक्ट्स का मैंने detailed unboxing and review video भी बनाया है, अगर आप वो भी चेकआउट करना चाहते हो उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं पहले डिजाइन से। तो पहले तो डिजाइन में आप देखेंगे दोनों ही वेरी कॉम्पैक्ट टाइप डिजाइन है। दोनों का ही केस की बात करूं तो मैट टाइप फिनिश में मिलता है, ठीक है, which is good. Colour अंदर की बात करूं तो इसमें आपको फुल ब्लैक मिलेगा, इधर एक एलईडी डिस्प्ले भी मिल जाता है, कितना बैटरी है करके इधर एलईडी दिखाता है। ऑन the other hand अगर मैं बोलूं पीट्रॉन के बारे में तो पीट्रॉन का भी आपको एलईडी मिल जाता है। आप देखिए थोड़ा सा प्लेसमेंट अलग है बट इस, इसमें आपको कलर्स भी मिल जाता है, ठीक है, ये इनसाइड कलर अलग अलग मिलता है which is missing on the WeCool MoonWalk M3। तो बिल्ड क्वालिटी वाइज दोस्तों केस तो ऑलमोस्ट सिमिलर ही है, बट अगर मैं बात करूं ईयरबड्स की तो जो MoonWalk M3 है दोस्तों इसमें पूरा ग्लॉस फिनिश मिलता है एंड थोड़ा सा राउंडिश टाइप शेप है। On the other hand pTron की बात करूं तो थोड़ा ज्यादा ट्रेडिशनल लुक है बट थोड़ा मैट टाइप रहता है एंड ओवरऑल ये ज्यादा प्रीमियम लगता है डेफिनेटली जब आप पहनते हैं, जब आप टच करते हैं, the pTron one feels more premium. Sound की बात करें दोस्तों तो दोनों में ही ब्लूटूथ 5.1 का सपोर्ट है which is good, but main चीज जो है कि साउंड क्वालिटी कैसा है। I would say the pTron Bassbuds Pro New 5.1, ये Bassbuds Pro दोस्तों और एक भी मॉडल मिलता है नाम से, बट ये नया वाला मॉडल है। तो ये जो मॉडल का बात कर रहा हूँ इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में रहेगा ताकि आप रॉन्ग वाला मॉडल पे ना चले जाए। बट ये वाला मॉडल का sound quality is better than the MoonWalk M3, MoonWalk M3 is also good, इसका बेस भी है, साउंड क्लैरिटी भी है, बट जब आप दोनों को मतलब एक साथ मैंने बैक टू बैक सुना है, डेफिनेटली ये वाला ज़्यादा better bass and overall clarity experience थोड़ा सा ज़्यादा बेटर है। तो pTron wins in the sound quality. Mic की बात करूँ तो मूनवॉक M3 का अगर आप मैंने रिव्यू देखा मेरा, तो इसका माइक में थोड़ा सा डिस्टॉर्शन था। ऑन द अदर हैंड अगर मैं बात करूं तो ये वाला ज़्यादा क्लियर है दोस्तों कंपेयर टू मूनवॉक M3, तो कॉल्स के लिए ये आपका आपके लिए ज़्यादा बेटर रहेगा। गेमिंग की बात करें तो दोनों में ही कोई भी गेमिंग मोड मिलता नहीं है, तो गेमर्स को दोनों में ही लैग मिलेगा दोस्तों। इसमें थोड़ा ज़्यादा लैग है, बट इसमें भी लैग है, तो गेमर्स को थोड़ा सा लैग आपको दोनों में ही मिल जाएगा। तो not really meant for gaming. Battery life की बात करें तो जो MoonWalk M3 around twenty four hours का क्लेम्ड है, ये अराउंड टेन टू ट्वेल्व आवर्स का क्लेम्ड है। दोनों ही क्लेम से कम चलेंगे दोस्तों, but on an average MoonWalk M3 ज़्यादा चलेगा compare to pTron Bassbuds Pro. Pricing की बात करें तो ये अराउंड 1200 का मिलता है, कभी कभी 999 का भी मिल जाता है, थोड़ा सा प्राइस वेरी करता है। एग्जैक्ट प्राइसिंग के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा। इसका भी प्राइस 1100, 200, 300 ऐसा वेरी करता है, ठीक है। तो हम मानते हैं अराउंड 1000 टू 1300 के रेंज में दोनों ही दो, दोनों ही आपको मिल रहा है। तो कौन सा आपको खरीदना चाहिए? I would say clear cut answer है, मेरा ओपिनियन चाहिए तो the pTron Bassbuds Pro New is the better option. Features में भी आप देख लिया, सभी क्राइटेरिया में यही विनर होता है एंड मेरे ओपिनियन में भी pTron Bassbuds Pro New 5.1 is the clear cut winner. Product link description में रहेगा दोस्तों, अगर आप डिटेल में जानना चाहते हैं तो unboxing and review video का भी लिंक डिस्क्रिप्शन में रहेगा। वीडियो अगर थोड़ा सा भी यूजफुल लगा एक लाइक जरूर कर देना, चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी दबा दीजिए। मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए at the rate Rcmediahouse. आज के लिए इतना था दोस्तों, फिर से अगले वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए bye bye and stay safe.